नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज एक सितंबर दोपहर तीन बजे राजस्थान की खास खबरें। खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति विभाग की ओर से रसोई गैस सिलेंडर सब्सिडी योजना का फायदा आज रविवार से मिलना शुरू हो गया है। रजिस्ट्रेशन करवाने वाले राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना लाभार्थियों को आज से गैस सिलेंडर चार सौ पचास रुपये में मिलना शुरू हो गया है। रसद अधिकारी के अनुसार खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति विभाग द्वारा लंबे समय से चार सौ पचास रुपये में सिलेंडर उपलब्ध करवाने के लिए एनएफएसएस लाभार्थियों के रजिस्ट्रेशन कार्य किए जा रहे हैं। वर्तमान में सीडिंग का कार्य ई मित्र व उचित मूल्य दुकानों पर स्थापित पॉश मशीन के माध्यम से किया जा रहा है। रसोई गैस सिलेंडर सब्सिडी योजना के तहत राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा के पात्र परिवारों को रसोई गैस सिलेंडर सब्सिडी योजना का लाभ प्राप्त करने के लिए अपने राशन कार्ड को एलपीजी आईडी व जनाधार से सीडिंग करवाए जाने के बाद ही सब्सिडी का लाभ प्राप्त हो सकेगा। दौसा कोतवाली थाना क्षेत्र में एक व्यक्ति से एक लाख बीस हजार रुपये की ठगी का मामला सामने आया है। आरोपियों ने पुलिस बनकर पीड़ित के बेटे को रेप केस में फंसाने से बचाने के लिए पैसे ऐंठ लिए। थाना प्रभारी हीरालाल सैनी के अनुसार परिवादी ने दी रिपोर्ट में बताया कि 27 अगस्त को ठगों ने उसे फोन किया और कहा कि उनका बेटा रेप केस में फंसा है, उसे बचाने के लिए दो लाख रुपए खाते में डाल दो। इतने में ही बेटे की हूबहू आवाज आती है, पापा मुझे बचा लो, और फोन कट जाता है। उसने नंबर को सेव कर WhatsApp पर देखा तो प्रोफाइल पिक्चर में पुलिस की फोटो लगी थी। ऐसे में उसे विश्वास हो गया कि फोन करने वाला व्यक्ति पुलिस में है। घबराए पिता ने खाते में एक लाख बीस हजार रुपये डाल दिए। इसके बाद बाकी रुपयों के लिए लगातार कॉल आने लगे। उसने अपने परिचित को घटना के बारे में बताते हुए बाकी रुपए उधार मांगे। इस दौरान परिचित के बताने पर बेटे से बात की तो ठगी का पता चला। महिला हिंसा के मामलों में बढ़ोतरी की खबरों का हवाला देते हुए पूर्व सीएम अशोक गहलोत ने भाजपा पर निशाना साधा है। गहलोत ने कहा है कि राजस्थान में भाजपा ने महिला सुरक्षा पर नहीं सहेगा राजस्थान कैंपेन चलाया था। पीएम मोदी ने तो राजस्थान की तुलना मणिपुर तक से कर दी थी और राजस्थान को बदनाम किया, लेकिन यहां भाजपा सरकार बनने के बाद जून तक पहले छह महीने में राजस्थान में महिलाओं के विरुद्ध अपराध लगातार बढ़े हैं। मीडिया में छपी खबरों के हिसाब से 2023 की तुलना में महिला अपहरण के मामलों में 10.28 प्रतिशत, बलात्कार मामलों में 8.03 प्रतिशत, गैंगरेप मामलों में 7.19 प्रतिशत, नाबालिगों से गैंगरेप मुकदमों में 10.16 प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। जून तक महिलाओं से बलात्कार के दो हज़ार सात सौ अट्ठावन और नाबालिगों से बलात्कार के सात सौ चौरानवे मुकदमे दर्ज हुए। अब राजस्थान पूछ रहा है कि आखिर भाजपा सरकार के इस कुशासन और महिलाओं के साथ हो रही इस हिंसा को कब तक सहेगा राजस्थान।
Rajasthan state NEET UG medical and dental admission counselling board ने राजस्थान के मेडिकल तथा डेंटल कॉलेज में प्रवेश के लिए राज्य स्तरीय काउंसलिंग के पहले राउंड का प्रोविजनल सीट अलॉटमेंट जारी कर दिया। यह अलॉटमेंट जारी कर दिया गया है। काउंसलिंग एक्सपर्ट्स के अनुसार राजस्थान राज्य स्तरीय पिचासी प्रतिशत कोटे में सरकारी मेडिकल कॉलेज में एमबीबीएस कोर्स के लिए जनरल कैटेगरी बॉयज़ की क्लोजिंग रैंक तेरह हज़ार एक सौ बासठ, जनरल कैटेगरी गर्ल्स की क्लोजिंग रैंक तेरह हज़ार एक सौ सतानवे, ओबीसी कैटेगरी बॉयज़ की क्लोजिंग रैंक में तेरह हज़ार चार सौ पाँच, ओबीसी कैटेगरी गर्ल्स की क्लोजिंग में तेरह हज़ार चार सौ बत्तीस, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में बॉयज़ की क्लोजिंग रैंक चौदह हज़ार छः सौ बाईस, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी गर्ल्स की क्लोजिंग रैंक चौदह हज़ार आठ सौ छियासी रही। एमबीसी कैटेगरी बॉयज़ की क्लोजिंग रैंक पच्चीस हज़ार दो सौ तिरसठ, एमबीसी कैटेगरी गर्ल्स की क्लोजिंग रैंक पच्चीस हज़ार चार सौ एक रही। अजमेर में लोन का झांसा देकर दो लाख की धोखाधड़ी का मामला सामने आया है। पीड़ित का आरोप है कि आरोपी ने उसे एक सप्ताह में 25 लाख का लोन कराने का आश्वासन देकर यह राशि ली, लेकिन बाद में न तो लोन करवाया और न ही राशि लौटाई। अलवरगेट थाने में पहाड़गंज निवासी राजेश गुजराती ने बताया कि उसे माह जून 2024 में कुछ पैसों की आवश्यकता थी। इस पर वह भगवानगंज अजमेर निवासी अविनाश सिंह से लोन के लिए संपर्क किया। उसने सात दिन में 25 लाख रुपए का पर्सनल लोन करवाने का विश्वास दिलाया और कहा कि सब जगह सेटिंग है। आरोपी ने लॉगिन चार्ज, फाइल चार्ज व इसी तरह के अन्य चार्ज बताते हुए दो लाख रुपए लिए। बाद में गुमराह करता रहा और कोई लोन नहीं करवाया। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। राजधानी जयपुर के एयरपोर्ट थाना पुलिस ने ऑनलाइन साइबर ठगी करने वाली गैंग का पर्दाफाश कर गैंग के चार बदमाशों को गिरफ्तार किया है। इस गैंग में सलीम, अशोक कुमार, चंद्र प्रकाश रूबिन उर्फ गोल्डी हैं। परिवादिया निधि जैन ने थाने में दी रिपोर्ट में बताया कि उसके WhatsApp और इंस्टाग्राम के जरिए आरोपियों से मुलाकात हुई थी। पीड़िता एक ग्रुप से जुड़ गई। ग्रुप में सौ से ज़्यादा लोग जुड़े हुए थे। आरोपियों ने परिवादिया को ऑनलाइन तरीके से ट्रेंडिंग शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट का झांसा देकर चालीस लाख सत्तर हजार रुपये ट्रांसफर करवा लिए। पुलिस ने जांच के बाद उत्तर प्रदेश और जयपुर से दो युवकों को गिरफ्तार किया। पूछताछ में करोड़ों रुपए की ठगी करना आरोपियों ने कबूल किया है। जांच में यह भी सामने आया है कि यह गिरोह पुणे में बैठे हुए अपने आका कृष्ण के इशारे पर ठगी का कारोबार कर रहे थे। फिलहाल पुलिस की टीम मुख्य आरोपी समेत गैंग से जुड़े अन्य लोगों की तलाश में जुट गई है। बीकानेर जिले में मुनाफे का झांसा देकर 50 लाख से अधिक रुपए का फ्रॉड करने का मामला सामने आया है। इस संबंध में हाल medical college boys hostel campus निवासी डॉक्टर मोहित शर्मा ने साइबर पुलिस थाने में मामला दर्ज करवाया है। परिवादी ने बताया कि उसको फ्रॉड करने वाले व्यक्ति द्वारा हार्वे नॉर्मन्स कंपनी में बिडिंग का मुनाफा कमाने का झांसा देकर उससे पचास लाख छियासठ हजार एक सौ इक्यानवे रुपये का फ्रॉड कर लिया। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी। मामले की जांच पुलिस निरीक्षक गोविंद लाल व्यास कर रहे हैं। पर्यटकों को विश्व धरोहरों में गंदगी, टॉयलेट, ध्वनि व वायु प्रदूषण की समस्याओं से जूझना पड़ रहा है। पर्यटक नाराजगी भी जाहिर कर रहे हैं। ऐसे ही मामलों को लेकर होटल फेडरेशन ऑफ राजस्थान का प्रतिनिधिमंडल director department of archaeology and museum के पंकज धीरेन्द्र से मिला। होटल फेडरेशन ऑफ राजस्थान के अध्यक्ष हुसैन खान, वरिष्ठ उपाध्यक्ष रणविजय सिंह, कोषाध्यक्ष संदीप गोगिया ने बताया कि आमेर फोर्ट में जीपों की अधिक संख्या होने से पार्किंग की असुविधा, ध्वनि और वायु प्रदूषण से भी सामना करना पड़ता है। ऐसे में यहाँ बैटरी रिक्शा शुरू किया जाए। सभी रिक्शा ड्राइवरों को यूनिफॉर्म के लिए पाबंद किया जाए। इससे पर्यटकों में विश्वास और एक अच्छा संदेश जाएगा। गाइड के स्पेसिफाइड ड्रेस हो एवं प्रत्येक के बैज पर नाम लिखा हो। हवा महल पर आने वाले पर्यटकों के लिए पार्किंग की व्यवस्था हो। हरियाणा सरकार ने अफसरों की भर्ती से संबंधित एक बड़ा फैसला किया है। हालांकि यह फैसला लगभग दो महीने पहले कर लिया गया था। दो महीने पहले हरियाणा लोक सेवा आयोग को इसकी पालना करने के लिए भेज दिया था, मगर इस फैसले का असर अब आने वाली भर्तियों में दिखाई देगा। मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी सरकार ने ग्रुप बी अफसरों की सीधी भर्ती में वेटिंग लिस्ट तैयार करने के लिए कहा है। हालांकि आयोग ने 2021 में वेटिंग लिस्ट तैयार करने का आग्रह पत्र हरियाणा सरकार को भेजा था, मगर तब सरकार के इस आग्रह को ठुकरा दिया था। मुख्यमंत्री नायब सैनी सरकार ने तीन साल पुराने फैसले पर पुनर्विचार किया और जून 2024 में फैसला किया कि ग्रुप बी पदों के लिए भी एचपीएससी वेटिंग लिस्ट तैयार करेगा।